नमश्कार में उप्रिया बिहारी नियूस में आपका स्वागत है खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिहार के इन 12 जिलों में रेड एलर जारी पटना में मिला लखपती इंजीनियर हुई छा पिमारी अब चले बढ़ते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों की और विस्तार से पटना में मिला लखपती इंजीनियर हुई छा पिमारी आज सुबह सुबह राजधानी पटना के पुनाईचक इलाके में रहने बाले पत्थ नर्मान विभाग के कारेपालक अभियंता के धन कुबेर होने का खुलासा हुआ है सुबह सुबह निग्रानी विभाग ने जब छापा मारा तब विजलन्स की टीम ने लगभग 60 लाक रुपे क्याश परामत किये हैं आलम कुछ यू रहा कि नोट गिनने के लिए विजलन्स की टीम को मशीन मंगमाना पड़ गया इतना ही नहीं टीम को कई दस्तावेस भी हाथ लगे हैं जिसकी जाच फिल हाल जारी है ग्यातो पत्रमान भाग के कारेपालक अभियंता हाजीपुर में पोस्टेड हैं अभी हाली में सरकार ने इसका तबादला पुल निर्मान निगम में किया था मिड़े मील की जिम्मदारी से सिक्षक हुए मुक्त बिहार के सभी सरकारी स्कूलों बे मिड़े मील देने का प्रावधान है हाला कि अब तक इसकी जिम्मदारी स्कूल के सिक्षकों की होती थी लेकिन अब ऐसान नहीं होने वाला है क्योंकि मिड़े मील को लेकर छात्रों को मिलने वाले मध्यावहन भोजन को लेकर सरकार जल्द ही बड़ा बदलाफ करने वाली है जिसके तहंत ही सरकार अब सिक्षकों को सिक्षा के काम की ही जिम्मेदारी देगी ताकि सिक्षकों का ध्यान केवल सिक्षा मोहया करवाने में हो शुक्रवार के लिए प्रदेश के 12 जिलों में रेड अलर्ट जारी कर दिया है साथी मुसलाधार बारिश की बात भी कही गई है इसके साथ ही कई जिलों में वजरुपात की आश्रंका भी जताई गई है मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट में बताये गया है कि सुप भाग ने अगले 72 घंटों तक के लिए बारिश का अपडेट चारी कर दिया है बोध गया बालिका ग्रेह कांट की जाज के लिए टीम का हुआ गठन हाली में नवादा जुले की एक किशोरी ने बोध गया बालिका ग्रेह पर कई सारे आरोप लगाये थे जिनको मीडिया ने बाल संगरक्षन पता दिकारी गया महिला थाना की थाना ध्यक्ष को शामिल किया गया है इस बाबत बालिकाओं से पूछता भी की गई जहां पर आरोपित बालिकाओं के साथ रहने बालिकाओं की तरफ से लिखित स्टेट्मेंट दिया गया है हाला की बालिका ग्रेह के तर और प्रमंदर्व में जहंडो तोलन को लेकर बिहार सरकार ने अपना देश जारी कर दिया है जिसके तहत सरकार ने साफ कहा critics कि देश के 75-70 स्वतनत्रता दिवस के मौके पर जिला और प्रमंदलों में केवल DM और कमिशनर ही जहंड़ो तोलन करेंगे इस सम्मंध में क्याबिनेट सच्चिवाली ने सभी प्रमंडली आयोकत और जुलापदादिकारी को पत्र जारी कर कहा है कि कोरोना संक्रमन के मदे नजर स्वतंतरता दिवस समारों के आयोजन के सम्मंध में 13 जुलाई 2021 को जारी पत्र का अनुसरन करे और सरकार की तरफ से दि करने का काम नहीं किया जा सका है हाला कि हैराम करने वाली बात ये है कि सरवर बिजली कंपनी का डाउन है लेकिन इसकी मार का सामना हमें और आपको ही करना है क्योंकि ओन्नाइन बिजली बिल भुगतान नहीं होने के कारण उपभुगताओं को 1.5% की छूट नहीं मिल रही ह उनके बिल में 1.5% का जुर्माना लगाया जाएगा। सेवा के दौरान बेहतरीन योगदान करने वाले बिहार के 5 IPS अधिकारी समेल 7 पुलिस अफसरों को केंद्रे ग्रिमंत्री पदक से सम्मानित किया जाएगा। इन अधिकारियों को Medal for Excellence in Investigation 2020 से नवाजा जाएगा। निताशा गुडिया, बाबुराम हरी प्रसाद, निलेश कुमार, योगेंद्र कुमार, उग्रनात च्छा, मुहमद नियाज एहमद का नाम इसमें शामिल है। इस बाबत DSP, SK सिंगल ने सभी अधिकारियों को बढ़ाई दी है। CRPF.GOB.IN पर जवा कर आवेदन भर सकते हैं। को अंसुना कर दिया। वहीं अब तेजस्वी ने इस मुद्दे को लेकर PM के नाम पत्र जारी किया है। इस मुद्दे पर तेजस्वी आदव ने कहा कि आज मैंने भी PM मोदी को पत्र लिखा है और उनसे मिलने का वक्त मांगा है। इसको लेकर पत्र जारी कर दिया गया है, जारी किये गए पत्र में जातिकत जनगर्ना को लेकर अपना पक्ष रखा गया है। वहीं इस दोरान उन्होंने CM नितीश पर तंज भी कसा जिसके तहर्ट नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव ने कहा कि बिहार में डबल इंज्वन की सरकार चल रही है, इस सरकार के मुख्या को PM मोदी मिलने का वक्त नहीं दे रहे हैं। इस की साथ ही हाई कोट ने जमीन का पैसा जमीन मालिकों को देने का निर्देश दिया है। बिहार में एक बार फिर से विशेश वाहन जाच अभियान के शिर्वात कर दी गई है, हाला कि ये तो अभी कुछ ही जिलों में की जा रही है, लेकिन इसमें पटना जिले का नाम भी शामिल है। जिसके तहट बीते दिन किये गए वाहन जाच अभियान में 796 वाहनों का चालान काता गया है, उन वाहनों के चालकों से 8,35,500 रुपे जिर्वाना वसूला गया है। सबसे जाद वाहन चालकों को हेलमिट नहीं पहनने और सीट बेल्ट नहीं बांधने पर चालान दिया गया है। विभाग को टीचर ही नहीं मिल रहे है। जागरन की तरफ से प्रकाशृत खबर के अनुसार सामाजिक विज्ञान विश्यों के लिए खूब अफिर्थी आ रहे हैं लेकिन हिंदी संस्कृत और उर्दू के सिक्षक नहीं मिल रहे हैं। विभाग के मुद्धे पर सवाल पूछते वे कहा कि अब मुख्यमंत्री जी आईपियल खेलने का समय गया अब सवाल का जवाब देने की बारी है। इसके साथ उन्हा ने ईटीवी भालत से बादश्वीत के दौरान कहा कि बिहार में पिछले 12 सालों से कटाव की समस्या गंभी रहे और इस दौरान मुख्यमंत्री के तौर पर नितीश कुमार है। क्या उन्हें अब तक जमीन मिल पाई है। घर नहीं होने के कारण जो लोग स्कूल में आश्रे लिये वे हैं वहां रसोई घर बंध है। सरकार ने बाढ़ पीडितों की मदद के लिए क्या क्या किया है। पशुपती कुमार पारस ने पार्टी पर बोला धावा लेकिन भाई के बंगले में रहने से किया इंकार। सी पी सिंग को 38 जन्वरी मार्ग बंगला अलोट हुआ है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे फिलहाल इस बंगले में शरदियादव और 38 जन्वरी मार्ग बंगले में पुर्वस्वासमंतरी डॉक्टर हर्शुवर्धन रह रहे हैं ग्या थो पशुपती पारस को अपने जवाब हुमें कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अबडेटेटे देने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेर आइकोन दबाना ना भूले धन्यवाद